22 जनवरी 2024 को प्राण प्रतिष्ठा समारोह से पहले उत्तर प्रदेश के ayodhya में श्री राम और हनुमान ध्वज की बिक्री बढ़ गई है। यहाँ लोगों में इन ध्वजों को खरीदने का उत्साह साफ देखा जा सकता है।
मैं यहाँ आया हूँ और यहाँ से प्रसाद के रूप में रामलला का झंडा और बजरंगबली का झंडा लेकर अपने देश जाम्बिया जाऊँगा और वहाँ पे राम गुणगान करूँगा और लोगों को इस झंडे को अपने घर घर में लगाने के लिए दूंगा। और ये झंडा बहुत ही, ये सनातन का प्रतीक है और इस झंडे में बहुत बहुत गुण छुपे हुए हैं, जैसे लहर लहर लहराए झंडा बजरंगबली का, इस झंडे ने सीता जी का पता लगाया, इस झंडे ने लंका जलाई और इसी झंडे ने राम जी को वापस ayodhya लाया। और इस झंडे के बहुत बहुत गुण हैं। मैं इसे देश के जहाँ भी रहूँगा वहाँ पर इसको अपने घर में और लोगों को उत्साहित करूँगा और उनको बांटूंगा कि ये आप झंडा अपने अपने घरों में फहराएं।
हम लोग सरयू जो नदी है वहाँ पे स्नान करके हनुमानगढ़ी हनुमान जी का मंदिर और श्री राम जन्मभूमि उनका दर्शन किए और फिर प्रसाद के रूप में प्रसाद भी कुछ लिए हैं घर ले जाने के लिए। फिर आपको झंडा भी लिए हैं घर पे अपने रखने के ऊपर लगाने के लिए।
कितना झंडा लिया आपने?
12 ठो झंडा लिए हैं। बाकी यहाँ से जाने के बाद में अपना जो हिंदुत्व धर्म है उसका प्रचार प्रसार के रूप में करना है, उसका वितरण भी झंडा को करना है कि हर जो भी हम लोग से हो पाए घर पे उन लोग के घर पे झंडा लगे। और इसके लिए मैं मोदी जी को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि बस उन्हीं के एक कार्यकाल सारणी में जो कि ayodhya इतनी बड़ी मंदिर बन रही है जो कि संभव हो पाई है।
बता दें कि श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट ने अगले वर्ष 22 जनवरी को दोपहर 12:45 के बीच राम मंदिर के गर्भगृह में रामलला को विराजमान करने का निर्णय लिया है। ट्रस्ट ने समारोह के लिए सभी संप्रदायों के 4000 संतों को आमंत्रित किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ayodhya में राम मंदिर के उद्घाटन समारोह में शामिल होंगे।